एक बड़ी खबर इस वक्त की वित्त मंत्री निर्मला सीता रामन ने राहुल गांधी पर जोड़दार हमला बोला है insult constitutional authorities. Why does he choose to insult constitutional authorities? क्यूंकि उस दिन इदर सम्मान्या, speaker साब को insult हुआ, उनके बडपन है, उन्होंने जस्ट आप लोग ने मुझे छुनकर इदर बिटाया, इसलिए प्लीस house should go as per the rules of this house. ऐसे करके बात छोड दिया. मगर, इदर insult, इससे पहले Dr. Manmohan Singh का insult कानून के उपर, उससे पहले Dr. Manmohan Singh विदेश में जब प्रदान मंत्री के नापे गये थे, उस समय, उनके द्वारा पास किये गया, अधियेश, और देंसो, फाड करके फेंट का फूडे में. Why does he choose to insult and and राश्रपती के अभीवाशन के बाद चर्चा जो हौस में होता है वो कतम होने के बाद भी उसी विशय के ऊपर चर्चा करना और उसी विशय को कुछ बहाने बात बोलते रहना Continuously Insulting Constitutionally Elected Authorities राश्रपती हो, प्रदान मंतरी हो सापके प्रदान मंतरी हो आपके प्रदान मंतरी हो Continuously Continuously Insulting वित्तमंतरी निर्मला सीता रामन ने राहुल गांधी के हम दो हमारे दो वाले सदन में दिये गए बयान पर भी जम कर पलटवार किया और राहुल के ही बयान के जरीए रॉबर्ट वाडरा पर निशाना साधा मैं एक्सपेक्ट किया वो कम से कम वो बात बोलेंगे फाउंडेशन ले करने के समय नहीं वो भी नहीं हुआ सर फिस्ट पॉइंट हो गया सिक्स्ट पॉइंट में आ रहे हु मैंने ये भी एक्सपेक्ट किया कि राश्ट्रपती बाशन के समय मान्य प्रदान मंत्री जी का जवाब था उसमें उन्होंने भहुत सारे छोटा किसान के ऊपर बात बोले मैंने सोचा वन विश्यों में क्योंकि छोटा किसान से हम दो हमारे दो के लिए किसान से जमीन हडपती गए मैंने सोचा वकाड़े हो करके ये बात बोलेंगे प्रदान मंत्री जी आपने तो स्मॉल फामस के उपर इतना अच्छा बोल दिया मैंने मेरे अपना दो से बोल दिया प्लीज जमीन वापस कर दो सामस को क्योंकि हम तो सस्ते में उनसे ले लिया मागर ये खिसान का जमीन है हम खड़े होना है राजनीती में है इसलिए राजनीती के हमारे परिवार हम और मैं खड़े होना है आप जमीन वापस करो जी और इधर हाग करके बोल सकते हैं हम दो हमारे दो में दामाद को मैंने आदेश दर के आई हूँ कि जमें वापस करो नहीं किया वो भी नहीं हुआ मेरा एक्सपेक्टेशन वो सिक्स तुटाचर नहीं हुआ बजट पर चर्चा के जवाब में जब वित्तमंत्री निर्मला सीता रामन ने बोलना शुरू किया तो फिर राहूल के हर बयान पर उन्होंने निशाना साधा उन्होंने चीन से तनातनी के मुद्दे पर भी राहूल के खिचाई की और आरोप लगाया कि राहूल को देश की सेनाओं और सरकार पर भी भरोसा नहीं है बलकि दूसरे देशों पर जादा भरोसा है कि कुछ बात करते हुए उनके दूतावास से बात करके क्या हूरिये बार में रॹदर में? करने वाले और कभी भी बारत देश का बरोसा ना करते हुए बाकी सब को बरोसा करने वाले फेक नरेटिव क्रियेट करने का आरोप भी राहूल गांधी पर वित्तमंत्री ने लगाया तो उधर बीजेपी के कुछ सदस्यों ने राहूल गांधी की लोगसभा सदसिता रद करने तक की मांग किये बीजेपी सांसद राकेश सिंग के साथ साथ संजे जैसवाल और पीपी चौधरी ने इस सिलसले में विशेशाधिकार हनन का बकायदा प्रस्ताव भी दिया है उन्होंने राहूल पर सदन की गरिमा को ठिस पहुँचाने का भी आरोप लगाया उन्होंने का कि राहूल देश विर्योधी बाते करते हैं और बीजेपी सांसद नेशिकान दूबे ने लोगसभाग स्पीकर से राहूल गांदी के सदस्यता रद तक करने की मांगी सब्सक्राइब को बंद कर देना ही ज्यादा अच्छा होगा इसलिए हम लोग प्रिविलेज कर रहे हैं और हम कोसिस करेंगे कि उनकी सदस्ता समाम की तो सदन में वित्म